धारा 370, अनुछे 370, आर्टिकल 370 को हटाने के लिए, 351 को हटाने के लिए, कोई प्रखर रुप से तो कोई मुख रुप से समर्धन देता रहा है, लेकिन राजनीती के गलियारों में, चुनाव के तराजू से तोलने वाले कुछ लोग, 370 के पक्षमे, कुछ न कुछ कहते रहते हैं, जो लोग 370 के पक्षमे वकालत करते हैं, उनको देश पूछ रहा है, अगर ये अनुच्छे 370, ये आर्टिकल 370, ये 351, इतना महत्वपूर्ण था, इतना अनिवारियर था, उसी से भाग्य बदलने वाला था, तो 70 साल तक, इतना भारी बहुमत होने के बाउत भी, आप लोगों ने उसको पर्मेनेंट क्यों नहीं किया, तेम्परेरी क्यों बनाए रखा, अगर इतना कनिविक्शन था, तो आगे आते, पर्मेनेंट कर देते, लेकिन इसका मतलब ये है, आप भी जानते थे, ये जोगगा हुआ है, वो सही नहीं हुआ है, लेकिन सुधार करने की आप में हिम्मत नहीं थी, इरादा नहीं था, राजनीती भविश्य पर सवाल या निशान लगते थे, मेरे लिए देश का भविश्य सब कुछ है, राजनीती भविश्य कुछ नहीं होता, हमारे समिधान निर्माताओं ने, सर्दार वल्लब भाई पटेल जैसे महपुर्शों ने, देश की एक्ता के लिए, राज के एकी करण के लिए, उस कठीन समय में भी, महत्पून फैंस ले लिए, हिम्मत के साथ फैंसल ले लिए, देश के एकी करण का सफल प्रयास किया, लेकिन, आर्टिकल 370 के कारण, 35A के कारण, कुछ रुकावटे भी आई इश, आज लाल किले से, जो मैं देश को सम्मुभी कर रहा हूँ, तब मैं ये गर्व के साथ कहता हूँ, कि आज हर हिंदुस्तानी कह सकता है, वन नेशन, वन कॉंस्टिटूशन. और हम, सर्दार साथ का एक भारत, स्रेष्थ भारत इसी सपने को, चरितार्ज करने में लगे हुए है, तब ये साथ साथ बनता है, कि हम ऐसी व्यवस्ताओं को विश्कित करे, जो देश की एक्ता को बल दे, देश को जोड़ दो के लिए, सिमेंटिंग फोर्स के रुपए उभर करका आएं, और ये प्रक्रिया निरंतर चलनी चाहिए, वो एक समय के लिए नहीं होती है, अभीरत होनी चाहिए.